एक कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती की बहन देवी लक्ष्मी और उनके पति विष्णु जी कैलाश पधारे, किंतु वहां ठंड इतनी थी जिसे लक्ष्मी जी सहन नहीं कर पा रही थी। उन्होंने अपनी बहन पार्वती से कहा कि वो किस प्रकार इस पर्वत पर अपना जीवन व्यतीत कर रही हैं। यह सुनकर पार्वती जी को बहुत दुख पहुंचा। थोड़ी देर बाद लक्ष्मी जी ने विष्णु जी को वापस घर चलने को कहा और जाते जाते उन्होंने पार्वती जी और भोलेनाथ को उनके घर आने का न्योता दे दिया। कुछ समय के बाद पार्वती जी और भगवान शंकर लक्ष्मी जी और विष्णु जी से मिलने गए। वहां उनका महल देखकर देवी पार्वती दंग रह गई और मन ही मन अपने लिए भी ऐसी ही महल की कामना करने लगी। पार्वती जी ने भगवान शिव से कहा कि आपको भी महल में ही रहना चाहिए, आपका महल तो तीनों लोकों में सबसे उत्तम और भव्य होना चाहिए। माँ पार्वती ने जिद पकड़ ली कि अब उन्हें ऐसा महल चाहिए जो तीनों लोकों में कहीं ना हो। शिव ने समझाया कि हम तो ठहरे योगी, महल में तो हमें चैन ही नहीं आएगा। मस्त मौला और घोड़ों के लिए महल उचित नहीं है। आखिरकार महादेव को माता पार्वती के सामने झुकना पड़ा। शिव ने विश्वकर्मा को बुलाया। विश्वकर्मा को ऐसा महल बनाने को कहा गया जिसकी सुंदरता की बराबरी का महल पूरे संसार में ना हो। शिव जी की आज्ञा मानकर विश्वकर्मा जी जगह की खोज करने लगे। उन्हें एक ऐसी जगह दिखी जो चारों ओर से पानी से ढकी हुई थी। बीच में तीन सुंदर पहाड़ दिख रहे थे। उस पहाड़ पर तरह तरह के फूल और वनस्पति थे। विश्वकर्मा जी ने अपनी कला का परिचय देते हुए वहां सोने की अद्भुत नगरी ही बना दी। सोने का महल पाकर पार्वती जी की खुशी का ठिकाना ही नहीं था। फिर एक दिन रावण की नजर महल पर पड़ी तो रावण ने उसे लेना चाहा। सोने का महल लेने की इच्छा को लेकर रावण ब्राह्मण का रूप धारण कर भगवान शिव के पास गया और भिक्षा में उनसे सोने के महल की मांग की। भगवान शिव को भी पता था कि रावण उनका बड़ा भक्त है। द्वार आए अतिथि को खाली हाथ लौटाना धर्मशास्त्रों में गलत बताया गया है। भोलेनाथ उसे निराश नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने फौरन हाँ कर दी और अपना सोने का महल उसे दान कर दिया। माता पार्वती का सबसे बड़ा सपना पल में ही टूट गया। पार्वती जी को रावण की इस धृष्टता पर बड़ा क्रोध आया। उन्होंने क्रोध में आकर श्राप दिया कि तूने शिव की सरलता का लाभ उठाकर मेरे प्रिय महल को हड़प लिया है। मेरे मन में क्रोध की अग्नि धधक रही है। महादेव का अंश ही एक दिन उस महल को जलाकर कोयला कर देगा। माँ पार्वती के श्राप के कारण ही शिव के अवतार हनुमान जी ने लंका जलाई थी।